आज पूरे भारत वर्ष में सीमा सुरक्षावल कल उसका 58th रेजिंग डे है और एक यूनिफर्म फोर्स के जो एक टेडिशन रहा है, कस्टम रहा है पूरे सीमा सुरक्षावल में इस दिन को बहुती उल्लास और बहुती बड़े पैमाने पर सेलिब्रेट किया जाता है इसमें में कारण होता है कि जो हमारे पूरे साल की उपलब्दियां हैं वो हम देश को बताएं मीडिया के थुरू और उसमें एक दिन पहले प्रेस कॉन्फरेंस का एक सिस्टम रहा है उस प्रेस कॉन्फरेंस के थुरू जो भी हमारा पूरे साल की जो उपलब्दियां रही है और पीछे जितनी भी उपलब दिया रही है वो हम मीडिया के थूप पूरे देश को बताएं ताकि सीमा सुरक्षबल में जितना भी जो काम हुआ है कितने अच्छे काम होए हैं कोई बुरे काम भी होए हैं तो उसके बारे में हम पूरा खुल के बात करते हैं और बताते भी है जैसे कि आप सब जानते हैं कि अप्रेल 2010 से पूरीशा स्टेट में सीमा सुरक्षबल LWE के अगेंस्ट में फाइट कर रही है और यहां पे दो डिस्टिक हैं कोरापुट और मलकानगरी जहां हमारे दो सेक्टर हैं कि और हमारी 4-4 बटालियन दोनों डिस्टिक में लगी हुई है और उन्हों ने manos पूरे पिछले 12 साल में जो काम किया है आज मैं पूरे उससे कह सकता हूं कि पूरीशा स्टेट की जो सरकार है वो हमारे काम से पूरी तरह सेटिसफाइड है कि उन्होंने जो जो दाइतों हमें दिये गए हमने उसको पूरी तरह से निभाया है और पूरी ताकत के साथ और पूरी कोशिश के साथ हमारे कार्मिकों ने हमारे अधिकारियों ने पूरी मेहनत करके डिस्टिक मलकांगरी और डिस्टिक कोर पुट में शांतिस तापित की है और इस शांतिस तापित करने के लिए हमारे तीन अधिकारियों और ग्यारा जवानों ने अपनी शाहदत दी हैं और उनकी मैमोरी के तोर पे हमने एक इस बार एक बीड़ा उठाया जैसे मैंने यहां टेक ओवर किया अक्टूबर में कि जो भ मार्क फुट प्रिंट शोड़ना जरूरी है ताकि दूसरे भी लोग उससे एक लेसन लें और लेसन लेके आगे अच्छा काम करें देखिए आप मीडिया के लोग हैं आप हमसे बहतर जानते हैं क्योंकि आपके कनेक्टिविटी लोगों से बहुत अच्छी है आप हमसे बह हुआज के देख पर जूची के ऐसा ओर आज के टाइम में रोड नेटवर्क कैसा है पहले वहां पर कनेक्टिविटी नहीं थी ओफ कम्मिकेशन नहीं थे आज मेन्न सफ पा पूरी ताकत के साथ और पूरे उसमें यहां स्टेट गौश्मनट के साथ में कॉर्डिनेशन से आगे बढ़ रहे हैं और वहांपे development का काम काफी तेजी से हो रहा है और लोगों की connectivity दूसरे जो लोग हैं जिनसे वो connect नहीं हो पा रहे थे वो उससे connect हो रहे हैं और इसका सबसे बड़ा example जो है group ria breeze है जो की 1970 में sanction हुआ और जाके 2018 में complete हुआ और उसके लिए हमारे तीन कार्मिकों की शादत दी गई थी उस एरिया में जनपाई के अंदर और आज group ria breeze बन गया है तो जो एरिया पुलकुल free zone था moist के लिए और उनका headquarter था जो डेमबो में आज वहां पर हमारी COBs हैं पुलिस थाने बने हुए हैं और आज वहां के लोग हमसे connected हैं मिलते हैं जुलते हैं और moist के information भी देते हैं जो डेमबो का तो आपको सब को पता ही है कि यह जो है वहां के लोगों ने जो लोग आये थे उन्होंने उनको पकड़ा एक को मार भी दिया एक को जो है उन्हों नहीं पुलिस को hand over किया तो आप समझ सकते हैं कि जो लोकल लोग हैं वो भी उनसे दुखी हैं अभी और उसी वज़े से वो सरकार के साथ connect होना चाहते हैं सरकार भी पूरी तरह से उनके साथ connect होके वहां development का का काम कर रही है और यह इसी तरह से हम आगे लोग बढ़ते रहेंगे और अच्छा काम करते हैं हम माईस के लिए अपील करेंगे क्योंकि माईस भी हमारे भाई बंद हैं भारतिये हैं हो सकता है कुछ dissatisfaction हो किसी तरह से लेकिन हथियार किसी भी समस्या का समाधान नहीं है उनको बातचीत के लिए आगया ना पड़ेगा सरकार जो सेंटरल गौवर्मेंट है और स्टेट गौवर्मेंट की जो सरंडर पॉलिसी है वो बहुत अच्छी पॉलिसी है उनको वो एक साहता करेगी उनको मेंस्टिम में आने के लिए उनके परिवार को जो एक अच्छा एक इज़त की जिन्दगी बसर करने के लिए उनको अतियार छोड़के आगे अपने जो सरंडर पॉलिसी है उसको अपनानी चाहिए वो आके जो है अपने उनके बच्चे भी अच्छे स्कूल में पढ़ सकते हैं आगे देश की उन्टी के लिए स्टेट की उन्टी के लिए कांप कर सकते हैं उसका पॉलिसी है अब जैसे हमारा जब भी कोई रिक्रूट्मेंट का पूरा होता है तो हम वहाँ उनको बताते हैं कि भी किस तरह से उनको फारम भरना है उनके लिए फिजिकल वर्क में जो है फिजिकल एक्टिविटी स्कौन कौन सी फिजिकल एक्टिविटी होनी है अगर उनको सोला सो मीटर दोड़ना है तो सोला सो मीटर जो है वो कितने जो है मिनिट में पूरी करनी है उनके च्छाती कितनी होनी चाहिए, च्छाती फुलाके कितना होना चाहिए, उनका मेडिकल हम अपने डॉक्टरों से करा सकते हैं उनको जो है जाने से पहले, जिससे कि उनको ये पता लगे कि भी मैं फिजिकली फिट हूँ, मेडिकली फिट हूँ, ताकि वो अपना फॉरम भ कर दो कर दो कर दो